दोस्तों, आज जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है plantar fasciitis के बारे में। दोस्तों, क्या आपको भी सुबह सुबह आपके सोल ऑफ फुट पे या हील वाले इलाके में पीछे की तरफ पेन रहता है तो आपको बहुत तेज शार्प शूटिंग स्टैबिंग पेन होगा। तो दोस्तों, जो प्लांटर फेशिया होता है हमारे बॉडी में, इसका काम क्या होता है? दोस्तों, ये एक hello friends, welcome to our channel friendly doctor. दोस्तों, आज जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है plantar fasciitis के बारे में। दोस्तों, क्या आपको भी सुबह सुबह आपके सोल ऑफ फुट पे या हील वाले इलाके में पीछे की तरफ पेन रहता है तो आप plantar fasciitis की बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। दोस्तों, ये जो plantar fasciitis होती है, इसमें क्लासिकली यहाँ पे इस वाले रीजन में, हील वाले रीजन में पेन होता है, या ये पेन पूरा आगे तक इस पूरे इलाके में ये पेन दर्द जो है वो हो सकता है। दोस्तों, plantar fasciitis वाली कंडीशन में जो पेन होता है उसके कुछ क्लासिकल फीचर्स भी होते हैं जिससे आप काफी हद तक पिन पॉइंट करके डायग्नोसिस बना सकते हैं, हाँ मेरे को plantar fasciitis ही है। दोस्तों, सबसे पहले तो जब आप सुबह सो के जब जगते हैं, जब आप पैर जमीन पे रखते हैं तो आपको बहुत तेज शार्प शूटिंग स्टैबिंग पेन होगा। तो ये तो एकदम काफी हद तक चांसेस हैं कि आपको plantar fasciitis ही है। दोस्तों, दूसरा इसका जो फीचर होता है वो, अगर आप शुरुआत में आप सुबह जगे, आपने पंजा रखा, पंजा रखते ही आपको बहुत तेज दर्द हुआ, बट ये दर्द जब आप थोड़ा बहुत वॉक करना स्टार्ट कर देते हैं, वॉक करते हैं, इधर उधर चहलकदमी करते हैं, तो ये पेन थोड़ा सा कम हो जाता है। ये भी ये भी इसका एक क्लासिकल फीचर होता है। दोस्तों, अगला है कि आप बहुत देर तक बैठे हैं और अचानक से खड़े हुए तो भी आपको हो सकता है उसी प्रकार का पेन हो जो मैं शुरुआत में एक्सप्लेन कर रहा था, ये भी इसका एक फीचर है। या फिर आप बहुत देर वॉक कर लिया, बहुत देर ज़्यादा देर तक खड़े रह लिए तो भी आपका पेन बढ़ेगा, तो ये भी इसका एक फीचर है। दोस्तों, और इसके जो ऐसे Symptoms की और बीमारियां होती हैं तो वो हमको रूल आउट करनी है, बट ये जो जो मैंने Symptoms बताए हैं, अगर ये आपको क्लासिकली मिल रहे हैं तो आप मान के चलें कि आपको plantar fasciitis की ही बीमारी है। तो दोस्तों, ये जो प्लांटर फेशिया होता है, आप खुद अपने पैर में कभी बैठ के आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। आप अपने पैर को टाइट करेंगे तो इस प्रकार की एक ऐसी लंबी लंबी लाइन आपकी बन जाएगी। तो दोस्तों, यही नॉर्मल प्लांटर फेशिया होती है। ये यहाँ से यहाँ से स्टार्ट होती है, जो हील बोन होती है यहाँ से अटैच होकर ये आगे की तरफ जाती है। अगर आप अपने पैर को टाइट करेंगे तो आपको एक लंबा सा यहाँ पे एक कॉर्ड टाइप का, एक फाइबर टाइप का आपको बैंड दिखेगा। जी हाँ, वही प्लांटर फेशिया होता है। तो दोस्तों, जो प्लांटर फेशिया होता है हमारे बॉडी में, इसका काम क्या होता है? दोस्तों, ये एक as a shock absorber, as a cushion की तरह काम करता है और हमारे हील को सपोर्ट प्रदान प्रदान करता है। हमारा जो पाम होता है वो एकदम फ्लैट नहीं होता है, वो थोड़ा सा इस शेप में आर्च के फॉर्म में होता है। तो उसी को वो जो आर्च वाला जो स्ट्रक्चर होता है, ऐसे पाम हमारा जो फुट होता है हमारा ऐसे होता है, तो इसको ही ये सपोर्ट प्रदान करता है ताकि जो आर्च है हमारा मेंटेन रहे। तो ये जो कंडीशन होती है उन लोगों में काफी कॉमन होती है जिनमें ये जो आर्च, जो फुट का जो आर्च होता है वो थोड़ा सा फ्लैट होता है, थोड़ा सा चपटा होता है। तो ये इस ऐसी स्थिति में plantar fasciitis ज्यादा पाया जाता है।
तो दोस्तों क्लासिकल जो मैं बता रहा था, ये देखिए ये हील बोन है आपकी, ये आपका प्लांटर फेशिया अटैच्ड है ऐसे करके, और क्लासिकली यहीं पे जहाँ पे बोन से अटैच होता है हील बोन से, वहीं पे सबसे ज़्यादा पेन हील रीजन में हो रहा होता है। और मैं ये भी बता रहा था ये पेन आगे भी हो सकता है रेडिएट करे, हो सकता है आगे जाए। दोस्तों ये एक्सरे है, एक्सरे पे भी हम देख सकते हैं ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको थोड़ा सा, तो ये है ऐसे करके ये जो आर्च होता है इस आर्च को प्लांटर फेशिया सपोर्ट करता है। इसी रीजन में आपको पेन होगा। आप क्लासिकली जो मैं बता रहा था टाइट करके अगर आप देखेंगे, आप खुद से प्रेस कर करके देखेंगे तो आपको दबाने पे वहां पे ही दर्द महसूस होगा। तो ये एकदम क्लासिकल है कि आपको प्लांटर फेशियाइटिस की ही बीमारी है। तो दोस्तों कुछ लोग ओबीज होते हैं जिनका वेट ज़्यादा होता है, तो इसमें कंडीशन कॉमन होती है। मैं आपको ये सब चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि जब तक आप जो अंडरलाइंग कॉज है, आप जब तक बीमारी की तह तक नहीं जाएंगे, तब तक एकदम उसको डेप्थ तक नहीं समझ लेंगे, तब तक आपको ये बीमारी छोड़ेगी नहीं। तो दोस्तों अब मैंने बता रहा था अगर आपका वजन ज़्यादा है तो आप भले ही सारा ट्रीटमेंट कर लेंगे, दवाई कर लेंगे, जब तक आप वजन नहीं कम करेंगे तो बीमारी आपकी बार बार आती रहेगी। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। लोग चाहते हैं कि हमको इंजेक्शन लगाएं, कोई दवाई ले लें या कोई सर्जरी करा लें, हमारी बीमारी ठीक हो जाए, पर जब तक आप अंडरलाइंग कॉज जो रूट कॉज है, अगर वो आपका ओवरवेट होना है तो जब तक आप उसको नहीं ठीक करेंगे तो बीमारी परसिस्ट करती रहेगी किसी न किसी फॉर्म में। दूसरा है दोस्तों, जो लोग बहुत ज़्यादा रनिंग करते हैं, ऐसा गेम्स खेलते हैं जिसमें ये जो हील वाला जो फुट वाला इलाका होता है ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे कि रनिंग हो गया, मैराथन रनर्स हो गया, आप फिजिकल एक्टिविटी से बैडमिंटन जिसमें जंप करना पड़ता है, ऐसे स्पोर्ट्स अगर खेलते हैं तो इसमें भी ये आपको हो सकता है। और अगला मैं बता रहा था कुछ जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, जेनेटिक कंडीशंस होते हैं, इसमें आर्च ऑफ द फुट जो होता है वो आपका प्रॉपरली नहीं बना होता है, इस तरह से ना होके वो फ्लैट हो जाता है, तो ऐसे कंडीशंस में भी ये कॉमनली पाई जाती है। तो ये तो भाई आप अवॉइड नहीं कर सकते, भगवान ने बना के दिया है, ऐसी संरचना करी है तो उसको तो आप अवॉइड नहीं कर सकते। बट जो भी चीज़ें हमारे कंट्रोल में से रनिंग की वजह से अगर हो रहा हो तो रनिंग की बजाय हम कोई और स्पोर्ट्स, कोई और हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटी हम लोग परसू कर सकते हैं। दोस्तों अगर अब हम बात करें कि इसका डायग्नोसिस कैसे बनेगा, आपको डाउट हो रहा है, आपने Symptoms मैंने बताई दिए, ठीक है, तो आप इसमें इसमें आप ऑर्थोपेडिशियन को या पेन एंड रिहेबिलिटेशन वाले डॉक्टर्स होते हैं या फिजियोथेरेपिस्ट को दिखा सकते हैं इस कंडीशन में। तो डायग्नोसिस के लिए मैं तीन इंपॉर्टेंट आपको टेस्ट बताऊंगा जिससे ये आपको पता चलेगा कि प्लांटर फेशियाइटिस कंफर्म होगा है कि नहीं है, तो कहाँ पर है और कितना ये ज़्यादा फैला हुआ है या कितना ये ज़्यादा इसकी जो कंडीशन है कितनी ग्रेव है। तो सबसे पहले तो एक्सरे, एक्सरे इशारा करता है, आपको हिस्ट्री मिल रही है, तो यहीं पे बार बार ये जो प्लांटर फेशिया होता है ये अटैच होता है। तो इस तरह का बोन की बीक एक जो होती है इसको बोलते हैं कैल्केनियल बीकिंग। तो प्लांटर कैल्केनियल बीकिंग ऐसी हड्डी करके एक जो है वो निकल आती है, वो एक उभर के निकल आती है। और साथ ही साथ ये जो प्लांटर फेशिया आपको दिख रहा है थोड़ा थोड़ा सोलन अप एक्सरे पे भी दिखाई पड़ रहा है। सबसे पहले आप एक्सरे कराएंगे, अगर ये बीकिंग भी आ रही है, हिस्ट्री भी आ रही है, तो आप मोटा मोटा मान के चलेंगे कि आपको प्लांटर फेशियाइटिस ही है। दोस्तों ये अल्ट्रासाउंड है, दूसरा टेस्ट, पहला आपने एक्सरे कराया, दूसरा दोस्तों ये अल्ट्रासाउंड की इमेज है, इसमें भी आपको ये प्लांटर फेशिया दिख रहा है। ये जो कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर है ये प्लांटर फेशिया, अल्ट्रासाउंड आपका जैसे पाम है उस पर आप प्रोब लगा के अल्ट्रासाउंड ऐसे देखा जाएगा, और प्लांटर फेशिया की थिकनेस जैसे इस पेशेंट में ये इतना मोटा हो गया है, साढ़े चार या पाँच एम एम से अगर ये मोटा हो जाता है, इसकी थिकनेस ज़्यादा हो जाती है, तो ये प्लांटर फेशियाइटिस की तरफ इशारा करता है। तो ये अल्ट्रासाउंड में दिख रहा है आपको इतना सोलन अप है। अल्ट्रासाउंड का दोस्तों और भी रोल है, ट्रीटमेंट में भी इसका रोल है, पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि अल्ट्रासाउंड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है प्लांटर फेशियाइटिस के ट्रीटमेंट में भी। तीसरा दोस्तों और द बेस्ट इन्वेस्टिगेशन होता है प्लांटर फेशियाइटिस के लिए, वो होता है एमआरआई की जांच। दोस्तों इसमें हम लोग साफ साफ क्लियर कट, ये जो ब्लैक कलर का स्ट्रक्चर होता है ये हील बोन है आपकी, कैल्केनियम जिसको बोलते हैं, और ये साफ साफ आप देख सकते हैं ये प्लांटर फेशिया चला ब्लैक कलर का और यहाँ पे टॉर्न हो चुका है, यहाँ पे ये टूट चुका है। ठीक है, तो आप ये क्लियर कट एमआरआई में पता चल जाता है, साथ ही साथ बोन की इंफॉर्मेशन मिल जाती है और ये पूरा प्लांटर फेशिया आगे तक पूरा अच्छे से एमआरआई में हम लोग देख सकते हैं। दोस्तों डायग्नोसिस बन गया, कहाँ पे है, कहाँ कोई टीयर तो नहीं है, क्या स्टेज है, क्या सिवियरिटी, सब आपको आइडिया लग गया। अब दोस्तों बात करें अगर ट्रीटमेंट के बारे में बात करें तो दोस्तों अगर आपको एक्यूट पेन है, यानी कि बहुत सीवियर पेन है, अभी आज ही आपको पता चला है और एकदम सुबह आप जगह एकदम सीवियर पेन हो रहा है, अब आप सोच रहे हैं डॉक्टर को दिखाऊं क्या करूं, मतलब बड़ा परेशान हो गया हूं, तो आपको मैं एक्यूट पेन की स्थिति में ट्रीटमेंट बता देता हूं। दोस्तों आर आई सी ई, ये जो अपने फिजियोथेरेपी और ऑर्थोपेडिक की जो भी कॉमन ऐसी इस प्रकार की बीमारी होती है तो उसमें काफ़ी कॉमन ये टर्म जो है RICE therapy, R I C E therapy use किया जाता है। इसमें दोस्तों आर से होता है रेस्ट, यानी कि जो इलाका अफेक्टेड है, यानी कि हमारा जो हील है उसको थोड़ा सा आराम देंगे, उस पर प्रेशर नहीं डालेंगे, हम लोग आराम से लेट जाएंगे। आइस, जी हाँ, बर्फ से, यानी कि ठंडी चीज़ से सिकाई करेंगे, गर्म चीज़ से सिकाई नहीं करेंगे, आइस से सिकाई करेंगे उस अफेक्टेड इलाके की, ठीक है। सी कंप्रेशन, उस पर कंप्रेशन देंगे, जैसे कि आपने क्रैप बैंडेज वगैरह बांध दिया तो कंप्रेशन देंगे। और एलिवेट, यानी कि जो अफेक्टेड इलाका है, यानी कि इस केस में आपका जो फुट है, एंकल, इसको थोड़ा सा एलिवेट करके रखेंगे, तो इससे आपको ये राइस थेरेपी से आपको इमीडिएट कुछ ना कुछ रिलीफ मिलेगा। उसके साथ आप कोई भी pain killer, over the counter pain killer जो आती हैं वो ले सकते हैं, और बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन की स्थिति, स्थिति में ये आप डॉक्टर को दिखा के वो स्टेरॉइड आपको एडवाइस कर सकता है, अगर डॉक्टर को उचित लगेगा तो, तो पेन किलर और स्टेरॉइड भी इसमें दिया जाता है, मेडिकल थेरेपी हो गया। बस दोस्तों मैं बताऊंगा, दवाई से आप सोचें कि कुछ चमत्कार हो जाए, कोई ऐसी वंडर ड्रग आती हो जिसको बस लेते ही मेरा प्लांटर फेशियाइटिस जो सूजन है अपने आप पूरी चली जाएगी, ऐसा नहीं होता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है रोल, वो होता है फिजियोथेरेपी का, एक्सरसाइजेस का, मसाज मसाज करने का, तो ये सब का रोल ज़्यादा होता है। और ये जो आपकी ऐसी कोई वंडर ड्रग नहीं है, दर्द आपका जो दवाई है वो सिर्फ आपका दर्द जो है वो कम कर देगी, दर्द से रिलीव कर देगी। बट अगर बोलोगे प्लांटर फेशिया अगर सोलन अप है तो क्या वो पिचका देगी, ऐसी कोई दवाई नहीं है होती है अवेलेबल। दोस्तों ये फिजिकल थेरेपी है जो आप फिजियोथेरेपिस्ट को इस स्थिति में आप ऑर्थोपेडिशियन को दिखाई रहे, साथ ही साथ फिजियोथेरेपिस्ट को दिखाएंगे, वो आपको एक्सरसाइजेस बताएगा। बहुत सारी एक्सरसाइजेस होती हैं, जैसे कि ये स्ट्रेचिंग एलिवेशन की एक्सरसाइज हो गई, ये टॉवल के साथ एक्सरसाइज कर रहे हैं, ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, इस तरह की बहुत सारी एक्सरसाइजेस होती हैं, ठीक है। तो वो आप कर सकते हैं, समझ सकते हैं फिजियोथेरेपिस्ट से, और उसको रेगुलरली करते रहेंगे तो आपको gradually over the period of time आपको बेनिफिट मिलने लगेगा। ये मसाज होता है, मसाज कर सकते हैं आप, इस तरह का मसाज आप एंकल रीजन में यहाँ पे पेन हो रहा हो तो आप खुद से मसाज कर सकते हैं। ये भी आप अपने जो फिजियोथेरेपिस्ट है उससे समझ सकते हैं, फुट का मसाज करेंगे। दोस्तों ये चीज़ें लगती होंगी कि इससे क्या होगा भाई, मसाज करके थोड़ा ना ठीक हो जाएगा, बट दोस्तों यकीन मानिए यही इसका इलाज है, यही सब इसकी जो फिजियोथेरेपी वाली जो चीज़ें बता रहा हूँ यही इसका इलाज है। तुरंत आपको रिलीफ नहीं मिलेगा, चमत्कार कोई नहीं होगा, धीमे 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 बट आपको लगेगा यस ये स्थिति जो मेरी कंडीशन plantar fasciitis की वो इंप्रूव हो रही है, ग्रेजुअली धीमे धीमे आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और आप ये करते रहें, मतलब ये नहीं कि थोड़ा बहुत रिलीफ मिल गया तो आपने छोड़ दिया, नहीं, आप ग्रेजुअली धीमे धीमे एक्टिविटीज़ करते रहेंगे और ये बीमारी पूरी तरह से आपकी ठीक हो जाएगी, सिम्टम फ्री हो जाएंगे आप। दोस्तों अगर आप रनिंग करते हो, बहुत ज़्यादा एविड रनर हो, मैराथन रनर हो, तो आप फिटनेस के लिए रनिंग को रिप्लेस कर सकते हैं स्विमिंग से, क्योंकि स्विमिंग में तो आपके फुट पे उतना प्रेशर नहीं पड़ेगा जो रनिंग पे आपके फुट पे जो प्रेशर पड़ रहा था वो उतना प्रेशर नहीं पड़ेगा। तो ये सब आप अपना जो लाइफस्टाइल में है मॉडिफिकेशन इस प्रकार के भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों ट्रीटमेंट का जो पार्ट होता है वो होता है कि जो ब्रेसेस और स्प्लिंट्स आते हैं बहुत सारे प्लांटर फेशिया को, एक तरह का कंप्रेशन जो राइस थेरेपी बता रहा था, एक तरह का कंप्रेशन भी देंगे और ये प्लांटर फेशिया को सपोर्ट रीइंफोर्स कर देंगे। जो मान लीजिए ये कमज़ोर हो रहा हो तो इस पर जो प्रेशर दबाव पड़ रहा हो वो इसकी वजह से इस इलाके में ट्रांसफर हो जाएगा। जो आप नॉर्मली चलते तो यहाँ पे प्रेशर पड़ता, अब इस डिवाइस की वजह से जो प्रेशर है वो इधर ऐसे करके ट्रांसमिट हो जाएगा और इसको थोड़ा सा पेन में रिलीफ मिल जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे ब्रेसेस एंड इम्प्लांट्स अवेलेबल हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों लास्ट है, बहुत रिसेंट चीज़ है, रिसेंट टेक्निक है जो मैं शुरू में बता रहा था। अल्ट्रासाउंड में आपको प्लांटर फेशिया की अगर थिकनिंग दिख रही है तो इसके अंदर आप ऐसे सुई से बहुत सारे ऐसी मटेरियल्स आते हैं जो आप इंजेक्ट कर सकते हैं जिससे आपको रिलीफ मिलेगा। एक तो दोस्तों स्टेरॉइड्स होता है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दवाइयाँ होती हैं, वो आप इंजेक्ट कर सकते हैं तो इससे थोड़ा समय रिलीफ रहेगा। आजकल नया चीज़ें आ गई हैं जैसे कि स्टेम सेल, स्टेम सेल वो सेल होते हैं जिनमें रीजनरेशन की कैपेसिटी होती है, यानी कि ये सेल अपने आप तरह तरह के टिश्यू फॉर्म कर देते हैं। तो थ्योरेटिकली ये पॉसिबल है कि वो प्लांटर फेशिया का भी टिश्यू इवेंचुअली बना दे और जिससे आपको प्लांटर फेशियाइटिस की बीमारी ठीक हो जाए, Symptoms में कमी हो जाए। इसी प्रकार का एक होता है पीआरपी, वो येलो कलर का सब्सटेंस होता है पीआरपी, यानी कि प्लाज्मा रिच प्रोटीन। तो ये भी एक तरह का स्टेम सेल्स से ही रिच फ्लूइड होता है, प्लाज्मा सेल्स होते हैं जिसमें स्टेम सेल्स काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। तो उसका भी थ्योरी वही है कि ये आपके जो तरह तरह के सेल्स डिवाइड करके बना लेगा और आपके प्लांटर फेशिया के भी सेल्स बना लेगा और आपको थोड़ा सा पेन में या Symptoms में रिलीव हो जाएगा। तो ये सब टेक्निक्स भी अप्लाई करी जा सकती है अल्ट्रासाउंड गाइडेंस में। अल्ट्रासाउंड में देखते हुए इसमें कई जगह फेनेस्ट्रेशन करके छोटे छोटे कई जगह होल करके ये दवाई जो है इंसर्ट उसके मटेरियल के अंदर इंसर्ट कर दी जाती है। ये लास्ट स्टेज है। पहले जो मैं शुरुआत, अगर आपको फिजियोथेरेपी सबसे बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों आई होप कि ये चीज़ क्लियर हो गया होगा आपको। अगर आपके भी घर में कोई है सदस्य जो इस तरह की भाई हील में पेन है, आप लोग इग्नोर करते होंगे, अरे ठीक है ऐसे ही हो रहा होगा, पेन ज़्यादा चल रही होंगे, आप अगर इग्नोर कर रहे होंगे तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। हमारे इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको time to time medical updates मिलते रहें। दोस्तों हम लोग हमारे चैनल पे पूरा एक मेडिकल लाइब्रेरी बना रहे हैं, जो भी कॉमन बीमारियां होती हैं जिससे आप पीड़ित होते हैं, ग्रसित होते हैं और आपको उसके बारे में अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप बस हमारे चैनल पे आएँ और उस पर आप सर्च कर लें, जो भी बीमारी हो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आप कोई ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं, कोई ऐसे बीमारी के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, तो मेरे से कमेंट सेक्शन में आप जाके बता सकते हैं। मैं ज़रूर प्रयास करूंगा आपके उस चीज़ को, उस इन्फॉर्मेशन देने के लिए। Thank you friends, stay healthy, stay happy.